अस्सलामुअलैकुम, welcome welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे कश्मीर की फ़ेमस विंटर डेलिकेसी जो कि है hogad hogad dried fish भी बोल सकते हैं। इस वीडियो में हमने शेयर किया है आप hogad को किस तरीके से घर पे साफ़ करें, किस तरीके से घर पे बना सकते हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम। इसीलिए आप पूरी वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। ड्राई रोस्ट करने के लिए आपको तवे को गर्म करना है। जो ही तवा गर्म हो जाएगा इसके बाद हम इसमें hogad डालेंगे। फिर हमें पाँच छः मिनट इसको हिलाते रहना है, जलाने नहीं है। फिर जाकर पाँच मिनट के बाद हम इसको उतार देंगे। रोस्ट करने के बाद ये सॉफ्ट हो गई होगी। इसके बाद हम इसको क्लीन करेंगे। क्लीन करने के लिए सबसे पहले हम सर काट लेंगे। अगर आप चाहे आप सर लेकर कर सकते हैं। फिर जाकर हम बॉटम से कट करेंगे और इसके अंदर जो भी होगा वो हम निकाल लेंगे। आप चाहे तो रोस्ट करने से पहले ही कर सकते हैं, उसके बाद रोस्ट करें, आपकी मर्ज़ी है, लेकिन प्रेफर करें आप पहले रोस्ट ही करें फिर जाकर आप इसको क्लीन करें। इसी तरीके से हम सारे hogad को इसी तरीके से क्लीन करेंगे। यहाँ देख सकते हैं हमने यहाँ hogad को अलग रख दिया है साफ़ करके, और जो बाकी है उसको हम डिस्कार्ड करेंगे। अब हमें hogad को बॉइलिंग वाटर में डाल देना है। आपको ध्यान रखना है आपको hogad को बॉईल नहीं करना है, खाली बॉइलिंग वाटर में डाल देना है। फिर एक दो मिनट ढक के रख देना है। ये स्टेप हम इसलिए करते हैं ताकि इसके ऊपर जो भी डस्ट हो वो निकल जाए। पाँच मिनट के बाद आप इसको गर्म पानी से रब करें, उसके बाद ठंडे पानी से धो लें। आपको hogad को ठंडे पानी से एक दो बार अच्छे से धोना है ताकि ये पूरी तरीके से क्लीन हो जाए। यहाँ पर जो hogad है ये बिल्कुल क्लीन हो गई है। अब हम इनको कूट लेंगे। कूट लेने के टाइम आप इसमें दो चार लहसुन शामिल कर दें, इससे इसका टेस्ट एनहांस हो जाता है। इसके बाद आप इसको अच्छे से कूट लें। ये पूरा ऑथेंटिक वे है जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आप चाहे तो इसको मिक्सर में कर सकते हैं, लेकिन उतना जायका नहीं आता है जितना कि आपको इस तरीके से कूटने में आएगा। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इसी तरीके से इसको ज़रूर कूट लें। जो हमने hogad का पेस्ट बनाया है अब हम उसको फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए आप तेल ले लें, उसमें एक प्याज डाल दें। प्याज जो ही अच्छे से फ्राई हो जाए उसमें एक चम्मच ज़ीरा शामिल करें। फिर हम सारी चीज़ों को एक साथ भून लेंगे। अब हम इसमें कुटी हुई hogad शामिल करेंगे। फिर जाकर हम इसको पाँच छः मिनट तक फ्राई करेंगे। अब हम इसमें नमक शामिल करेंगे। यहाँ पर हमने एक टेबलस्पून नमक शामिल किया है। इसके बाद हम इसमें एक टेबलस्पून चिली फ्लेक्स शामिल करेंगे, ये ऑप्शनल है। आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच से कम हल्दी पाउडर और आधी चम्मच से कम हम इसमें शामिल करेंगे सौंफ पाउडर। फिर जाकर हम सारे मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। इसमें कोई भी खड़े मसाले हम शामिल नहीं करते हैं।
इसको आप साथ साथ हिलाते रहें। अगर आपको लग रहा है कि ये ड्राई हो गया है तो आप इसमें एक दो टेबलस्पून पानी भी शामिल कर दें। हम इसमें पानी बिल्कुल शामिल नहीं करते हैं। इसको हम एक्चुअली चोट बोलते हैं। ये सब्ज़ी नहीं होती है, ये बस चोट होता है, चटनी होती है। साइड डिश मान लीजिए आप। यहाँ पर हमारा सुपर टेस्टी hogad TCHOUT तैयार हो गया है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। अगर आपके घर में कोई एल्डरली है, आप उनके लिए ज़रूर ये बनाएं, उनको बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें।